नमस्कार दोस्तों, मैं SACHIN RAY और मेरे YouTube channel PAT with SACHIN में फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आज हम आए हैं फिर से कृषि फील्ड में और देख रहे हैं यहाँ से रोटावेटर से यहाँ जुताई हो रही है। अब हम राय कृषि फार्म से जो है हमारे युवा कृषक से हम जानकारी लेंगे कि रोटावेटर कैसे कार्य करता है और ये रोटावेटर का क्या कार्य है।
राय कृषि फार्म। हाँ।
हमारे युवा कृषक, नमस्ते भाई साहब।
नमस्ते नमस्ते।
भाई साहब ये रोटावेटर के बारे में थोड़ी जानकारी बताइए ना, ये रोटावेटर कितने फीट का है ये?
जी साढ़े सात फीट का रोटावेटर है और ये शक्तिमान का रोटावेटर है। इसमें मॉडल नंबर भी दिया है तैंतीस बत्तीस, जो कि पचास से पचपन और साठ एचपी के लिए भी ये चला सकते हैं इसमें, मतलब पर्याप्त है उतना।
अच्छा अच्छा अच्छा। और ये आपका ट्रैक्टर कौन सा है?
ये ट्रैक्टर हमारा पावर टेक यूरो पचास है और जो सुपर मैक्स मॉडल करके आता है, ई सिक्स की गाड़ी है और ये पचास एच पी करके कंपनी देती है और इसमें हम इसको रोटावेटर को चला रहे हैं।
जी जी। तो भाई साहब रोटावेटर चलाने के लिए कितने एचपी का ट्रैक्टर होना चाहिए?
आ, वो डिपेंड करता है रोटावेटर के ऊपर। गाड़ी तो आप पैंतीस एच पी में भी चला सकते हो, चालीस में भी, उसके हिसाब से रोटावेटर का साइज़ आता है। तो जैसे हम जो पचास एच पी की जो हमारी गाड़ी है, इसमें कम से कम हमें छः फीट का भी चल जाता है, साढ़े सात फीट का भी हम इसमें चला ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं।
जी।
पर अगर बड़ी गाड़ी रहती तो बड़ा रोटावेटर उसके लिए सही रहता है।
और ये ट्रैक्टर को आप कौन कौन से कृषि यंत्र में उपयोग कर सकते हैं?
इसको हम जैसे अभी भूसा मशीन में चलाते हैं, भूसा मशीन में चला सकते हैं और जो पत्थर बीनने वाली मशीन आती है उसमें भी चला सकते हैं।
जी।
और रोटावेटर सीडल जो सभी इक्विपमेंट रहते हैं, पल्टी प्लावर वगैरह, वो तो चला ही रहे हैं, पर्याप्त हो जाता है इतना। पचास एच पी जो गाड़ी है वो सफिशेंट होती है कृषि कार्य के लिए, बड़े से बड़े से उपकरण चलाने के लिए। इसमें हार्वेस्टर चला सकते हैं और ज़्यादातर कृषि यंत्र जो कि चला सकते हैं, इतना हॉर्स पावर पचास एच पी पर्याप्त हो जाता है।
और आप cultivator वगैरह से भी जोताई करते होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाई साहब ये रोटावेटर के थोड़े से लाभ बताइए ना कि रोटावेटर का आप जोताई कर रहे हो तो इसके क्या लाभ हो सकते हैं?
रोटावेटर का लाभ ये है कि ये देखिए आप जैसे पूरे ढेले टूट जाते हैं और मिट्टी बारीक हो जाती है और इसमें सिंचाई करने में सुविधा होती है और दाने अच्छा होता है और दाने बराबर उगते हैं।
बीजों का अंकुरित अच्छा होता है,
जैसे डीमर रहते हैं बड़े-बड़े तो उसमें गेहूं ठीक से अंकुरित हो नहीं पाती है, बीज ठीक से हमारा उग नहीं पाता है, सीधी भाषा में कहें तो जम नहीं पाती है फसल आपकी। तो रोटावेटर से ऐसे ढेले टूट जाते हैं और जगह भी समतल हो जाती है, बगाई करने में भी दिक्कत नहीं होती और बराबर खेत भी हो जाता है, समतल हो जाता है,
यानी सिंचाई करने में भी लाभ होता है।
सहायता आसानी प्राप्त होती है।
और इसकी डीजल खपत कितनी होगी एक घंटे में?
डीजल खपत इसका चार लीटर का समथिंग अभी अनुमान है, चार लीटर ये हमारी पचास हॉर्स पावर की गाड़ी ले रही है रोटावेटर पे।
अच्छा अच्छा। और cultivator में लगभग?
cultivator में भी समथिंग तीन, तीन से चार, तीन से चार, वो डिपेंड करता है मिट्टी की कितनी कड़कपन है, ढेले निकल रहे हैं।
हाँ, यानी यदि काली मिट्टी है तो ज़्यादा।
हाँ, तीन से चार तक के बीच में रहता है, साढ़े तीन से चार तक ही जाता है, ज़्यादा नहीं जाता है, चार भी नहीं जाता, बहुत कम कंडीशन में जाता है कि ज़्यादा ही राउंड माउंट लेता है या फिर मिट्टी फर्स्ट बार जुताई करते हैं, गहरी जुताई तो लगता है, नहीं तो बाकी तीन से पर्याप्त हो जाता है।
तो दो, दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, और भी हम जानकारी आगे रोटावेटर के बारे में लेंगे तो।